नमस्कार फ्रेंड, मैं हूं चंदन पटेल और देखिए आज मैं बात करने जा रहा हूं Vikas Proppant and Granite Limited के ऊपर। यहाँ पे देखिए ये एक स्मॉल कैप कंपनी होती थी, अब ये Penny Stock हो गया, एग्रो प्रोडक्ट्स बनाने वाली कंपनी है। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो इस स्टॉक का जो बावन बिग हाई आपको देखने को मिल रहा है ये लगभग तीन रुपये पच्चीस पैसे है। बावन बिग जो लो है वो जीरो पॉइंट सेवन फाइव पैसे है। और अगर हम यहाँ पे मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो मार्केट कैपिटलाइजेशन एक अच्छा है, लगभग 48 करोड़ का है, Penny Stock में ठीक ठाक ही है। और अगर हम यहाँ पे शेयर होल्डर्स की बात करें तो 94.3 के शेयर होल्डर्स हैं। और अगर हम यहाँ पे रिटर्न की बात करें वन ईयर तो fifty minus fifty eight percent का रिटर्न है। और वन मंथ की अगर हम रिटर्न की बात करें तो 5.56% का यहाँ पे रिटर्न आपको देखने को मिल रहा है। देखिए ये लगभग आपको 95 पैसे के आसपास मिल रहा है, आप ध्यान से देखिए 95 पैसे के आसपास मिल रहा है। और ये कल 90 और 95 पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा था। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा एक मिस्टेक है, मिस्टेक मतलब थोड़ा सा एक इस स्टॉक में एक आपको एक रिस्की बनाता है। वो क्या है कि मार्केट कैपिटलाइजेशन तो ठीक है, 48.9 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, लेकिन यहाँ पे जो कर्जा है, डेप्थ है कर्जा, वो भी लगभग 48.6 करोड़ का ही है, ठीक है ना। बस खाली 0.03 करोड़ फ्री है, ठीक है ना। और अगर हम यहाँ पे प्रमोटर की होल्डिंग की बात करते हैं तो प्रमोटर की होल्डिंग बढ़िया है एक हिसाब से, 22.1% का होल्डिंग है। और अगर हम यहाँ पे बात करें फेस वैल्यू की तो एक रुपये का फेस वैल्यू और कैश फ्लो इनके पास भी है, कैश फ्लो अच्छा है, मतलब सेवन पॉइंट एट टू करोड़ का कैश फ्लो है। तो इसमें से अगर कैश फ्लो आप घटा दो तो आपको थोड़ी सी राहत मिल रही है, अरे यार ठीक है, कम से कम 40 करोड़ के तो आसपास है कर्जा, ठीक है। आप समझ गए ना, आप समझिए, ध्यान से समझिए। 48.9 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है कंपनी का, ठीक है, और 48.6 करोड़ का कर्जा है कंपनी के ऊपर, ठीक है। ये समझ में आ गया। अभी समझिए कि कैश फ्लो इसका जो है वो सेवन पॉइंट एट टू करोड़ का कैश फ्लो है, मतलब कंपनी के पास इतना कैश है। तो अगर उतना कैश अगर हम इस कर्जे में से अगर माइनस कर दें तो लगभग लगभग 40 करोड़ के आसपास ही बस खाली कर्जा बच रहा है। कितना? 40 करोड़ के आसपास। तो थोड़ा सा दिल को शांति मिल रही है कि चलो ठीक है, 40 करोड़ का कर्जा तो बच रहा है, मतलब खाली खाली 40 करोड़ का कर्जा है, ठीक है, और उससे ज़्यादा तो नहीं है ना। अब समझिए इस स्टॉक की वॉल्यूम बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत ही ज़बरदस्त हो रही है और ये लगभग अपने ऑल टाइम लो के ही आसपास ट्रेड कर रहा है, ऑल टाइम लो के ही आसपास ट्रेड कर रहा है, ठीक है। तो इस कंपनी में आपको इन्वेस्ट ज़रूर करना चाहिए। आप धीरे धीरे करिए, जल्दबाजी ना करिए, धीरे धीरे करिए, आप यहाँ पे इन्वेस्ट करिए। चलिए और मैं बता दे रहा हूँ, यहाँ पे देखिए मा जून 2019 में स्टॉक जो प्रमोटर के पास था वो थोड़ा सा सेलिंग किया है और अभी इसके पास 22.06% की होल्डिंग बच रही है। डीआईज ने भी एंट्री लिया था, थोड़ा प्रॉफिट बुक करके वो भी निकल गए। ये 2019 और 2020 की बातें हैं, ठीक है ना। अभी हो सकते हैं डीआईज भी अभी इंटरेस्ट लिए हों इस स्टॉक में। पब्लिक के पास 2019 में 77.57 पर परसेंट की होल्डिंग थी और अभी लगभग 77.94% की होल्डिंग है, ठीक है। तो इस स्टॉक में आपको किस लेवल पे बाइंग करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए आपको आ, देखने को मिल रहा है कि बीएसई पे ये लगभग 93 के आसपास ये ट्रेड कर रहा है और अगर हम इस स्टॉक का अगर चार्ट लगाते हैं तो वो आप ध्यान से देखिए, जो चार्ट है वो आपको चार्ट एक एक चीज़ें आपको समझना चाहिए। एक एक चीज़ें अगर समझोगे तो आपको एक बहुत ही बड़ी बेनिफिट मिलेगी आपको बाइंग करने में। चलिए थोड़ा सा लोड हो रहा है, आपको यहाँ पे हम दिखाते हैं कि मंथली का चार्ट है, ठीक है। और अगर हम आपको यहाँ पे वन डे का चार्ट मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए यहाँ पर लो बनाया था और फिर उसके बाद ये हाई बनाया, लगभग लगभग मैं आपको बता देता हूँ, हाई बनाया 99 पैसे का, ठीक है ना। ये बीएसई है इसीलिए आपको 99 देखने को मिल रहा है। फिर वहाँ से थोड़ा सा करेक्शन होके ये बॉक्स ट्रेडिंग करने लगा। क्या करने लगा? बॉक्स ट्रेडिंग। अब यहाँ पे हम देखें वीकली चार्ट अगर मैं लगाता हूँ तो आपको वीकली चार्ट देखने को मिलेगा रिसेंट हाई और फिर उसके बाद इसका लो। अब अगर मैं यहीं पे मंथली चार्ट लगाऊं तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा जो मंथली चार्ट है वो लगभग अट्ठारह रुपये से ऊपर का ये है और ये हुआ था लगभग 2019 के ही आसपास में। कब हुआ था वो मैं आपको बता देता हूँ।
ये लगभग मई 2019 में हुआ था और अट्ठारह रुपये बीस पैसे का हाई है। वहाँ से ये करेक्शन हो हो के ये स्टॉक देखिए फिर से तीन रुपये पे आया था, तीन रुपये से फिर ये हाई बनाया था लगभग बारह साढ़े बारह रुपये के आसपास का। फिर वहाँ से लो आते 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 ये स्टॉक लगभग सेवेंटी फाइव पैसे के आसपास आ गया है। तो आप अब समझिए, ध्यान से देखिए, जो ये लेबल है, ये स्टॉक का जो लेबल है पहले का, कब का है ये लेबल मैं आपको बता देता हूँ। ये है जून दो, जुलाई 2018 का लेबल है। कितने का लेबल है? ध्यान से, जु, दो जुलाई 2018 का जो लेबल है उसी लेबल के आसपास ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है, क्योंकि ये लो बनाया था उस समय छिहत्तर रुपये, सॉरी छिहत्तर पैसे का, और अभी जो इसने लो बनाया था रिसेंट में लगभग 75 पैसे का लो बनाया था, ठीक है। तो उसी लो के आसपास आया है, तो आपको बाइंग धीरे धीरे करनी चाहिए, क्योंकि उस लो से अभी ये ऊपर चला गया है, लगभग 95 पैसे के आसपास चला गया है। तो आपको धीरे धीरे करके इसी लेवल पर आपको बाइंग करना चाहिए, और बाइंग करने के बाद आपको जितना नीचे आए उतना और बाइंग करना चाहिए। ये नहीं कि इसी लेवल पे मैं बाइंग एक ही बार कर लूँ। आप धीरे धीरे करके बाइंग करिए, नीचे आए तो नीचे आप बाइंग करिए, एक रुपये से आप ऊपर मत बाइंग करिएगा, नहीं तो आपको लॉस होने से कोई भी नहीं बचाएगा, ठीक है। लॉस होने का ज़्यादा चांस है, प्रॉफिट होने का कम चांस है। अगर आप एक रुपये से नीचे का बाइंग करते हैं तो आपको प्रॉफिट होने का हंड्रेड परसेंट चांस है, ठीक है ना। Okay, thank you friend.